दोस्तों यहाँ पर मैंने तीन अलग अलग कंपनी के फ़ोन ले रखे हैं और तीनों फ़ोन में दोस्तों बिना कोई ऐप डाउनलोड किए आपको RAM को बढ़ाकर दिखाने वाला हूँ। यानी अगर आपके mobile के अंदर एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी, चार जी बी RAM दिया है, बहुत ही कम जी बी का RAM है और आप अपने mobile में ज़्यादा जी बी का RAM बढ़ाना चाहते हैं ताकि आपका mobile हैंग ना करे और कोई भी बड़े से बड़ा गेम आसानी से आपके mobile में चले, तो उसके लिए दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको जो ट्रिक बताऊंगा ना वो पूरे यूट्यूब पर दोस्तों आपको किसी ने नहीं बताया होगा। हंड्रेड परसेंट दोस्तों बिना कोई थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड किए आप अपने किसी भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन में RAM को बढ़ा सकते हैं, वो भी जितना आप चाहें उतना, समझ रहे हो। यानी कि आप दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी, बारह जी बी तक आप अपने mobile के अंदर जो RAM है उसे बढ़ा सकते हैं। तो कैसे दोस्तों आप अपने mobile में RAM को बढ़ाएंगे जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। तो यहाँ पर दोस्तों आप खुद देख सकते हैं मेरे पास तीन अलग-अलग कंपनी के फ़ोन है और तीनों फ़ोन के अंदर मैं आपको जो है RAM को बढ़ाकर दिखाऊंगा बिना कोई थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड किए, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो मेरे हाथ में फ़ोन है इस फ़ोन में मैं आपको RAM को बढ़ाकर दिखाऊंगा, उसके बाद बाकी के जो दोनों फ़ोन है उसमें दोस्तों मैं आपको RAM को बढ़ाकर दिखाऊंगा, क्योंकि हर एक कंपनी के फ़ोन में ना जो सिस्टम होता है RAM बढ़ाने वाला वो थोड़ा अलग होता है। तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में इस वाले फ़ोन जैसा नहीं दिया होगा तो इस वाले फ़ोन जैसा हो सकता है या फिर इस वाले फ़ोन जैसा हो सकता है, ठीक है। तो वीडियो को स्किप मत करना, ये नहीं कि आपने पहला वीडियो देख लिया मतलब पहले फ़ोन का वीडियो देख लिया बाकी स्किप कर दिया, तो ये चीज़ आपको नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर RAM को बढ़ाने के लिए आपको अपने mobile का जो सेटिंग होता है इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके जो है नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा, सिस्टम सेटिंग। अब आपके mobile में सिस्टम सेटिंग नहीं होगा तो एडिशनल सेटिंग या फिर एडवांस सेटिंग हो सकता है, ठीक है। तो उसे आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको RAM बूस्टर करके एक सेटिंग देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर RAM बढ़ाने वाला जो सेटिंग है वो यहाँ पर ऑफ हो रखा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, है ना। हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर RAM बढ़ाने वाला जो सेटिंग है ये बंद हो रखा है। अब हम यहाँ पर दोस्तों दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी तक मतलब अपने mobile में RAM को बढ़ा सकते हैं, लेकिन हमने इस ट्रिक का इस्तेमाल ही नहीं किया है, ऑफ हो रखा है। तो इसे दोस्तों आपको जो है ऑफ करके नहीं रखना है, आप जितना आपको चाहिए उतना जीबी RAM आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपके मोबाइल फ़ोन में चार जीबी का RAM दिया है, आप चाहते हैं आपके mobile में आठ जीबी का RAM बढ़ जाए तो यहाँ पर आठ जीबी का भी ऑप्शन दिया है, आपको आठ जी बी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम इस वाले मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही दोस्तों ये मोबाइल रीस्टार्ट हो जाएगा, इस फ़ोन के अंदर आठ जी बी का जो RAM है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, यानी आठ जी बी का जो RAM है वो बढ़ जाएगा। हमने कोई भी थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड नहीं किया, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसे ऑन होने तक का हम थोड़ा सा जो है वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो मोबाइल है ये ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद आपको क्या करना है, वापस से सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जाएंगे, सेम जगह सिस्टम के अंदर जाना है, RAM बूस्टर के अंदर जाना है। अब दोस्तों आप देखेंगे पहले ये ऑफ था, लेकिन अब यहाँ पर आठ जी बी का जो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर RAM है वो इंक्रीज़ हो गया है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप जो सेटिंग है इसका इस्तेमाल करके जितना जीबी आपके मोबाइल में दिया होगा, दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी, बारह जी बी तक जो RAM है उसे आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो इस वाले फ़ोन का मैंने आपको दिखा दिया। अब दोस्तों मैं आपको इस वाले फ़ोन का जो है दिखा देता हूँ। तो ये वाला दोस्तों सैमसंग का मोबाइल है और इस वाले मोबाइल में RAM बढ़ाना बहुत ही आसान है, जैसे इस वाले फ़ोन के अंदर था, ठीक है। तो इसमें RAM बढ़ाने का जो सिस्टम है वो पूरी तरह से अलग है, जैसा कि इस वाले फ़ोन में बताया उससे बिल्कुल भी मिलता जुलता नहीं है, ठीक है, बहुत ही डिफरेंट है। तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। अगर आपके पास सैमसंग का मोबाइल है तो जैसा इस फोन में बताऊंगा सेम टू सेम आप फॉलो करके अपने मोबाइल में RAM बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना है। इस बार दोस्तों आपको क्या करना है, सैमसंग के मोबाइल में बैटरी एंड डिवाइस केयर के अंदर जाना है। इसमें दोस्तों आप सिस्टम सेटिंग के अंदर गए थे, लेकिन इसमें आपको बैटरी एंड डिवाइस केयर के अंदर आना है, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मेमोरी, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर चेकिंग होगा तो आपको थोड़ा सा जो है वेट करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको RAM प्लस देखने को मिलेगा, इसमें RAM बूस्टर था, इसमें RAM प्लस है, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो इसमें दो ऑप्शन दिया है, आप या तो दो जी बी RAM बढ़ा सकते हैं या तो चार जी बी RAM बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम अपने मोबाइल फ़ोन में क्या करते हैं, चार जी बी का जो RAM है उसे बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो चार जी बी RAM बढ़ाने के लिए इसे आपको चार जी बी पर क्लिक करना होगा और वापस से आपको अपने मोबाइल को जो है रीस्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट नहीं करेंगे तो RAM दोस्तों इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए हम रीस्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब ये दोस्तों जैसे ही रीस्टार्ट होगा इस वाले मोबाइल के अंदर चार जी बी का जो RAM है वो इंक्रीज हो जाएगा, समझ गए। तो इस तरह से आप सैमसंग के भी मोबाइल में RAM को बढ़ा सकते हैं। अब चलिए दोस्तों मैं आपको इस वाले फ़ोन का जो है बता देता हूँ। तो ये वाला जो फ़ोन है दोस्तों ये पोको का है, ठीक है। अब आपके पास पोको, एम आई, शाओमी, रेडमी ये सब फ़ोन होंगे ना, तो जैसा इस वाले फ़ोन के अंदर प्रोसेस बताऊंगा सेम टू सेम आपके मोबाइल में आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो इस वाले मोबाइल के अंदर RAM को बढ़ाने के लिए आपको क्या करना होगा, सेटिंग ही ओपन करना है, ठीक है। सभी मोबाइल में RAM बढ़ाने के लिए आपको सेटिंग ओपन करना है, कोई थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड नहीं करना है, समझ गए। तो सेटिंग ओपन करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा, एडिशनल सेटिंग्स, तो इसी के ऊपर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने जो एडिशनल सेटिंग है ये ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो एक ऑप्शन दिया होता है मेमोरी एक्सटेंशन। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको तीनों फ़ोन का दिखा दिया, तीनों फ़ोन में अलग अलग फीचर था। इसमें दोस्तों RAM बूस्टर, इसमें RAM प्लस, इसमें मेमोरी एक्सटेंशन, समझ रहे हो, अलग अलग ऐसे ही आपके मोबाइल में हो सकते हैं, तो आपको सर्च करना है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने फ़िलहाल पहले से ही इसमें जो है RAM को बढ़ा रखा था, इसमें दो जी बी का ही ऑप्शन दिया है। यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन लिखा है दो जी बी एक्स्ट्रा RAM आप अपने मोबाइल के अंदर जो है बढ़ा सकते हैं। तो इसमें एक ही ऑप्शन था, इसीलिए यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शन नहीं दिया। बस ऑन करेंगे, आपके मोबाइल के अंदर दो जी बी जो RAM है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। ऑन करने के लिए बस आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब चाहिए तो आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसे आप लेटर भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आपके मोबाइल के अंदर दो जी बी एक्स्ट्रा जो RAM है वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये सभी दोस्तों जो हमने RAM बढ़ाया है ये वर्चुअल RAM है, ठीक है, ये कोई फिजिकल वाला RAM नहीं है, वर्चुअल RAM है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने किसी भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन में जो वर्चुअल RAM है उसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, जितना आप चाहें उतना, ठीक है। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।